तो साथ ही हूँ अगर आप अपने mobile phone में idle construction 3D का इस्तमाल करते हो यह application काफी लंबे समय से आप इस्तमाल कर रहे हो लेकिन अब यह application आपके mobile phone में open नहीं हो रहा है कोई technical glitch आ रहा है कोई issue आ रहा है आपका internet open भी है फिर भी यह चल नहीं रहा है अच्छे खासी processing speed नहीं दे रह होंगा कि आप इस problem का solution कैसी ले सकती हूँ सबस्वहला करना क्या है कुछ नहीं करना है बहुत simple और बहुत आसान है इस application पर आपको टैप किरना है जैसे आप यहाँ पर टैप किर रहोगे तो यहाँ आपको एक option आएगा app information और delete या नहीं install आपको यहाँ पर delete या नहीं करना है मैं नहीं चाहता कि आपका फालतू का internet यहाँ पर खर्चो इसलिए आपको simple तरीके से app information पर tap कर देना है app information पर tap करने के बाद यहाँ option आ रहोगा storage usage simple तरीके से आपको आपको clear catch और clear data कर देना है आपको ऐसा करने से अब यहाँ पर इस particular application की जो भी storage थी वो clear हो चुकी है सी इसी बात है storage clear करने के बाद अब यह application आपके लिए एकदम नया हो गया है अब आपको इस application में द्वारा से login हो जाना है और आप इस application का इस्तमाल करोगे तो proper तरीके से application इस्तमाल होने वाला है use होने वाला है operate होने वाला है तो मैं आसा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको